ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. mumbra में कल से बीजेपी कार्यालय खोलने को लेकर बवाल मचा हुआ है। बीजेपी के कुणाल पाटिल बीजेपी कार्यालय खोलने के लिए कल संजय नगर के सामने एक कंटेनर रखकर कार्यालय की शुरुआत करना चाहा, मगर जिस जगह पर यह कंटेनर रखा गया वहां पहले से ही यासीन शाह की गैरेज की दुकान है। दुकान पर कल बीजेपी के कुणाल पाटिल ने कल दोपहर में एक कंटेनर रख दिया, जिसकी वजह से उसकी दुकान भी टूट गई, जिसके बाद मामला बिगड़ गया। जिस यासीन शाह की गैरेज पर कंटेनर रखा गया उसका दावा है कि ज़मीन मेरी है, तो वहीं कुणाल पाटिल का कहना है कि ये ज़मीन मेरी है। ज़मीन को लेकर विवाद बढ़ गया और दोनों पक्ष आमने सामने आ गए, जबकि मनीष पटेल, प्रवीण पटेल ऑनर बताए जा रहे हैं।
ये देता हूँ।
जगह किसकी है?
अरे गाड़ी हटा के देता हूँ, बोला ना तुमको कल ही मैंने,
कौन सी गाड़ी
रुक बे जरा।
तुम बोले शाम में आ रहे आए क्या, कल आए क्या, तुम डायरेक्ट भेंडी दुकान तोड़ के डालेंगे बोले के तो।
कल बात किया, मैं बोला हम काम चालू करने का है। कौन सा? अरे दुकान उधर सरका है, उधर नहीं बैठ रहा था वो, उधर सरका है, तेरा दुकान के लिए जगह रखा है ना, तेरे दुकान के लिए जगह रखा है ना, तेरे लिए दुकान के लिए जगह रखा है, उधर रखा है जगह।
हाँ सरकार नहीं भाई, इतनी जगह थी यहाँ, तुम फोन कर सकते हैं ना क्या? दूसरे क्या हम लोग, दूसरे क्या हम लोग, दूसरे क्या हम लोग, हाँ वैसा किया हम लोग ने नहीं।
मेरी जगह भी मेरी जगह नहीं है।
तुम्हारे हम बोल रहे ना कहाँ नहीं है तुम्हारे, तुम रखो ना इधर पे, हाँ तो इधर रखो ना, सर्वे करो, तुम रखो इधर, इसके ऊपर रखो।
उधर क्या इधर है मेरी, इधर क्या है? सर्वे तेरा क्या वास्ता है? सर्वे मालिक हम लोग है, हम लोग मालिक है, तेरा क्या वास्ता है?
अरे मेरा क्या वास्ता है बोले तो, अरे हाँ हमारा कुछ नहीं वास्ता है ना, तुम रखो ना इसके ऊपर।
तेरा क्या वास्ता है? मालिक मैं हूँ, इसके ऊपर क्यों रखूं? मैं मेरे जगह पे रखूंगा।
सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामला शांत कराया, कंटेनर को वहां से हटवा दिया। कुणाल पाटिल और यासीन शाह को mumbra पुलिस ने 323, 504, 149 के तहत नोटिस भी भेजा है। मगर आज सुबह कंटेनर उठाने के लिए टीएमसी के अतिक्रमण विभाग के कर्मचारी भी वहां पहुंच गए थे, मगर एक बार फिर कंटेनर नौशाद सिद्दीकी उर्फ चुन्नू के चाइनीज की दुकान की जगह पर रखने की बात सामने आई, मगर चुन्नू के विरोध करने पर वहां नहीं रखा गया। आखिर ये जमीन किसकी है, सभी अपने अपने कागजात लेकर दौड़ रहे हैं। वहीं यासीन का कहना है कि कुणाल की जमीन रोड कटिंग में चली गई है, मगर वहीं कुणाल का कहना है कि मेरी ज़मीन यही है और कलवा mumbra के लिए बीजेपी कार्यालय यहीं बनेगा। यानी बीजेपी कार्यालय पर घमासान मचा हुआ है, सभी अपने अपने दावेदारी पेश कर रहे हैं, मगर किसकी ज़मीन कहाँ है ये सर्वे होने पर ही पता चलेगा। मगर आज mumbra पुलिस ने कंटेनर को यासीन शाह के गैरेज के बाजू में रखवा दिया है। mumbra पुलिस के सीनियर इंस्पेक्टर मधुकर कड ने बताया है कि इन्हें आपस में समझौता करने को कहा गया है, अगर माहौल खराब करेंगे तो इन पर कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल कंटेनर तो गैरेज के बाजू में रखवा दिया गया है। अब कलवा और mumbra की बीजेपी कार्यालय कब खुलेगी ये देखने वाली बात होगी। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.